देश की पहली मारूती 800 कार हो गई फिर से जवान नया लुक देखकर हो जाएंगे हैरान मारूती की पहली कार अब फिर से सडकों पर दोरने के लिए तयार है देश की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी मारूती सुजुकी ने अपनी पहली कार 14 दिसंबर 1983 को लॉंच की थी पहली कार मारूती 800 थी जो इंडियन एरलाइन के कर्मचारी हर पाल सिन ने खरीदी थी खुद तक कालीन प्रधानमंत्री इंडिरा गांधी ने इस कार की चाबी उन्हें सौमपी थी लेकिन बीते वक्त के साथ कार में खराबी आती गई और कार का बार में तबदील हो गई पहले खरीदार की मौत के बाद हुई लावारिस पहली मारूती 800 एस ऐसी दशकों तक हर पाल सिन के पास रही कार का नमबर था जायत 6489 उस समय इस कार की कीमत थी 47,500 रुपे हाला की बाद में जब कार खराब हालात में पहुँच गई तब भी इसे कदरदानों की कोई कमी नहीं रही उस दोरान भी लोगों ने हरपाल सिन को लाग रुपे से ज्यादा की रकम में खरीदने की पेश कशकी 2010 में हरपाल सिन की मौत के बाद यह कार बिलकुल लावारिस सी हो गई एक कमपनी AGM Technologies ने इस कार को फिर से रिस्टोरेशन करने की प्रक्रिया शुरू की रेट्रो मोड में रिस्टोर वही कार अब पूरी तहह से रिस्टोर हो चुकी है कार कस्टाइमाईजेशन कमपनी AGM Technologies ने कार को पूरी तहह से रेट्रो मोड में रिस्टोर किया है जहाँ पहले औरिजनल कार सफेद रंग की थी लेकिन अब इस कार को नए क्लास एक लाल रंग का कलेवर दिया गया है कार को अंदर और बाहर दोनों तरफ से पूरी तहह से बदल दिया गया है आईकोनिक लोग बरकरार रिस्टोरेशन कमपनी ने कार के एक सटीरियर को इस तरह से डिडाइन किया है कि कार का आईकोनिक लोग भी बरकरार रहे है और वेज़ दिखने में मौडन भी लगे कार में सामने की तरफ हिला के प्रोजेक्टर हेड लैम्प्स लगाए गए है साथ ही कमपनी ने हेड लैम्प की हाउजिंग में ही डियार एल और टन इंडिकेटर भी दिये है कमपनी ने पुरानी ग्रिल की जगह नई ग्रिल लगाई है